Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे और साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो बेटा हमारी class 11th biology unit number 3, that is cell structure and functions. और इस यूनिट का हम थर्ड चैप्टर कवर कर रहे हैं जो कि है cell cycle and cell division. आपकी ncert में ये चैप्टर नंबर 10 है और आज हम इस चैप्टर का एक टॉपिक कवर कर रहे हैं जो कि है meiosis 1, राइट। meiosis को हम पढ़ते हैं meiosis 1 एंड meiosis 2 में, और meiosis 1 काफ़ी लेंदी है प्रोफेज 1 की वजह से, इसलिए मैंने meiosis 1 को भी दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, पार्ट 1 एंड पार्ट 2, ठीक है। तो बेटा पार्ट 1 में हम कंप्लीट करेंगे हमारा पूरा प्रोफेज 1 तक, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है आपको जल्दी बताइए, वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने दोस्तों, भाई बहन और पड़ोसियों को, जिससे वो भी आपके साथ जुड़ सके और अच्छे से पढ़ाई कर सके, राइट। चले तो विदाउट एनी फर्दर डिले हम स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक meiosis. क्या? meiosis. तो बेटा जैसे कि जब मैंने आपको माइटोसिस पढ़ाया था तो मैंने क्या बोला था कि माइटोसिस क्या होता है बेटा, माइटोसिस क्या होता है? मैंने बोला था माइटोसिस को और हम क्या बोलते हैं, इक्वेशनल डिवीजन। क्या कहते हैं? इक्वेशनल डिवीजन। इक्वेशनल डिवीजन में इक्वल, ठीक है, इक्वल अमाउंट ऑफ क्रोमोसोम होते हैं पेरेंट और डॉटर सेल में, इसीलिए हम माइटोसिस को, सॉरी मैंने meiosis बोल दिया था क्या, माइटोसिस को हम क्या बोलते हैं, इक्वेशनल डिवीजन। वहीं पर मैं meiosis की बात करूं तो meiosis में क्या होता है बेटा, पेरेंट में, किसमें, पेरेंट में और डॉटर सेल में यहाँ पर इक्वल अमाउंट ऑफ क्रोमोसोम नहीं होते, क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, रिडक्शनल डिवीजन। क्या कहते हैं, रिडक्शनल डिवीजन, राइट। तो बेटा हम किसकी बात कर रहे हैं, meiosis की। किसकी बात कर रहे हैं, meiosis की। तो क्या बोलेंगे meiosis को, meiosis जो है बेटा क्या बोलते हैं meiosis को, also known as, also known as reductional division. क्या बोलेंगे बेटा इसको, रिडक्शनल डिवीजन। ओके, क्या बोलेंगे जल्दी बताइए? रिडक्शनल डिवीजन। क्यों बोलेंगे रिडक्शनल डिवीजन? आर से क्या है रिडक्शन, आर से क्या है रिड्यूस, आर से क्या है रिडक्शन, आर से क्या है रिड्यूस। तो रिडक्शनल डिवीजन में क्या हो जाते हैं, क्रोमोसोम जो है वो क्या हो जाते हैं, रिड्यूस। क्या हो जाते हैं, रिड्यूस। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गए, रिड्यूस। क्या हो गए, रिड्यूस क्रोमोसोम। इसीलिए इसे हम और क्या बोल रहे हैं, रिडक्शनल डिवीजन। क्या क्लियर है बेटा, जल्दी बताइए, इतना क्लियर है या नहीं? तो क्रोमोसोम का नंबर क्या हो जाता है बेटा यहाँ पर, हाफ। क्रोमोसोम का नंबर क्या हो जाता है, हाफ। ओके, जैसे कि हम बात करें, क्या मैम किसकी बात करें, तो हम बात करते हैं ये सेल की, राइट। ये सेल है एक, क्या है ये एक सेल है, ठीक है। इस सेल को मैंने बोला पेरेंट सेल, क्या बोला, पेरेंट सेल, ठीक है मैम। ये हो गया बेटा पेरेंट सेल। इस पेरेंट सेल में क्रोमोसोम के कितने नंबर है, चलिए टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने हैं यहाँ पर, टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो है वो कितने हैं, इक्वल्स टू 46, राइट। कितने हैं टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम, 46। ओके, अब क्या होता है बेटा यहाँ पर meiosis होती है। क्या होती है, meiosis. तो ये बन गया एक सेल, ये बन गया दूसरा सेल, राइट। फिर बन गया ये थर्ड सेल, ठीक है, fourth cell, fifth cell and sixth cell. तो छह सेल नहीं बनते यहाँ। यहाँ होता क्या है देखिए, ओके क्या हुआ बेटा यहाँ देखिए, देखिए हुआ क्या बेटा, यहाँ पर जब इस पेरेंट सेल में meiosis वन हुई, क्या हुई, meiosis वन। तो meiosis वन जब हुई तो क्या बने बेटा, दो सेल बने। क्या बने, दो सेल। क्लियर है, क्या बने, दो सेल। तो एक सेल ये बना, राइट, और दूसरा सेल ये बना। क्या इतना क्लियर है या नहीं, जल्दी बताइए, इतना क्लियर हुआ या नहीं? तो दो सेल बने यहाँ पर, और इन दो सेल के बाद meiosis 2 हुई। क्या हुई, meiosis 2। तो यहाँ पर दो और सेल बन गए, क्या बन गए, दो और सेल बन गए यहाँ पर, राइट। तो ये टोटल कितने बने, चार सेल्स। कितने बने, चार सेल्स, राइट। तो यहाँ पर बेटा इनमें कितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम है, 23। कितने हैं, 23। इनको हम क्या बोलते हैं, डॉटर सेल। इन सेल को हम क्या बोलते हैं, डॉटर सेल। ये सेल जो है ये क्या है, डॉटर सेल। अब बात आती है मैम ऐसा किसमें देखने को मिलता है, किस सेल में ऐसा होता है, है ना। मन में डाउट तो आ रहा होगा कि ऐसा किस सेल में होता है मैम, राइट मैम ऐसा कहाँ होता है? तो मैं बोलूंगी बेटा ऐसा होता है जर्म सेल में। जर्म सेल वो सेल होते हैं जो किसको बनाते हैं, गैमीट को बनाते हैं। किसको बनाते हैं, गैमीट, ठीक है। तो गैमीट जो होते हैं, है ना, उनके सेल को, गैमीट बनाने वाले सेल को हम जर्म सेल कहते हैं। क्या बोलते हैं, जर्म सेल, राइट। तो जर्म सेल में क्या होती है, meiosis, और बनते हैं क्या, गैमीट। क्या बनते हैं, गैमीट, राइट। तो एक डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में, किसमें बेटा, डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में क्या होता है, जल्दी बताइए। उसके जर्म सेल में meiosis होती है तो क्या बनते हैं, गैमीट। जर्म सेल कैसा होता है, टू एन। कैसा होता है, टू एन। टू एन का मतलब क्या है बेटा, डिप्लॉयड। यहाँ टू एन का मतलब क्या है, डिप्लॉयड। जर्म सेल कैसा होता है, डिप्लॉयड, राइट, मतलब टू एन। और यहाँ पर बेटा जो डॉटर सेल है वो कैसा होता है, जल्दी बताइए। गैमीट जो है वो कैसा होता है, हैप्लॉइड। कैसा होता है, हैप्लॉइड। तो यहां लिख देते हैं हम, ये कैसा होता है, हैप्लॉइड, मतलब एन, राइट। तो यहां देखिए 46 क्रोमोसोम थे, यहां पर एक सेल के अंदर कितने हैं, 23। ये मत बोला मैम यहाँ 46 थे तो यहाँ पर 23 23 ऐड करते जाओ तो ये 46 हो गए, ये 46 हो गए, मतलब 92 क्रोमोसोम्स हो गए। बेटा हम एक सेल के अंदर देखते हैं ना कि टोटल, ठीक है, यहां पर इस सेल में क्या आया होगा, इंटरफेस आया होगा, एस फेज आया होगा, डीएनए का डुप्लीकेशन हुआ होगा, नंबर ऑफ क्रोमोसोम यहां पर सेम रहे होंगे बट डीएनए का डुप्लीकेशन हो गया तो अमाउंट डबल हो गया। फिर यहां पर आके होमोलोगस क्रोमोसोम जो है वो सेपरेट हुए, यहां पर आके सिस्टर क्रोमैटिड सेपरेट हुई, राइट। तो यहां पर पूरा प्रोसेस होता है जो कि मैं आपको meiosis में पढ़ाने वाली हूं, थोड़ा सा वेट कर लो, क्या कर लो, थोड़ा सा वेट कर लो, राइट। तो बेटा जल्दी बिना किसी देरी के इसका स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया, जल्दी बताइए क्या स्क्रीनशॉट ले लिया है। तो अब हम किसकी बात करते हैं बेटा, जल्दी बताइए। अब हम बात करते हैं meiosis की। तो meiosis कहाँ होता है वो हम लास्ट में देखेंगे, उससे पहले कुछ पॉइंट हम देख लेते हैं। पढ़िए पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो बेटा क्या बोला पहले पॉइंट ने, द प्रोडक्शन ऑफ ऑफस्प्रिंग। किसका प्रोडक्शन, ऑफस्प्रिंग का production. The production of offspring by sexual reproduction, by sexual reproduction, दो प्रकार के रिप्रोडक्शन हमने पढ़ा, एसेक्सुअल एंड सेक्सुअल, राइट। तो सेक्सुअल प्रोडक्शन से, रिप्रोडक्शन से जो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है, तो वो कैसे होते हैं भाई, किसके फॉर्मेशन से? गैमीट का फॉर्मेशन होता है, गैमीट का फ्यूजन होता है, राइट। तो यहाँ इन्होंने कहा है कि ये जो प्रोडक्शन ऑफ ऑफस्प्रिंग है जो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से हो रहा है, इसमें क्या इंक्लूड होता है? फ्यूजन ऑफ टू गैमीट्स। किसका फ्यूजन होता है? दो गैमीट का फ्यूजन होता है। Male gamete and female gamete का बेटा क्या होता है? फ्यूजन होता है। हो सकता है वो एक ही बॉडी बना रही हो या दो अलग-अलग बॉडी बना रही हो, right. Each with a complete haploid set of chromosomes. तो बेटा यहां पर इस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जो बात कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म की। कैसे पहचाना मैम आपने कि ये डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म के सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात कर रहे हैं, तो ये कैसा ऑर्गेनिज्म है? डिप्लॉयड। अब कैसे पहचाना, मैं भी आपको पहचानना सिखा रही हूं। देखिए इनका कहना है कि यहां पर फ्यूजन होता है मेल एंड फीमेल, मतलब टू गैमीट्स का, मतलब male gamete and female gamete. Two gamete का मतलब एक गैमीट कैसा है बेटा? मेल, और एक क्या है? फीमेल गैमीट, राइट। यही है ना, यही होता है। अब इनका कहना है ईच विथ, मतलब एक जो गैमीट है फीमेल गैमीट, उसमें क्या है? Complete haploid set of chromosome होने चाहिए, ठीक है। क्या है? Complete haploid set of chromosome होने चाहिए। तो मैम यहां पर आपने बोल दिया ये डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है, क्या मैं इसको हैप्लॉइड भी बोल सकती हूँ? तो बिल्कुल बोल सकती हूँ, बट हैप्लॉइड बोलूंगी बेटा, जब हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म बोलूंगी तो हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म के जब गैमीट फॉर्म होते हैं ना, तो उसमें meiosis नहीं होती, माइटोसिस होके गैमीट बनते हैं। इसीलिए मैंने बोला यहां पर ये क्या है? हैप्लॉइड या डिप्लॉयड, डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म। क्यों? क्योंकि यहां पर एक डिप्लॉयड सेल के अंदर meiosis हो रही है और क्या बन रहा है? Haploid cell, that is gamete. Clear है? इसीलिए मैंने बोला ये ऑर्गेनिज्म कैसा है? डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है। क्लियर है? अब नेक्स्ट पॉइंट है बेटा, gametes are formed from specialised diploid cells. क्या यही पॉइंट बोल रही थी मैं? इसी ने तो प्रूव किया कि ये ऑर्गेनिज्म कैसा है, डिप्लॉयड। तो यहाँ पर जो गैमीट्स फॉर्म होते हैं बेटा, वो किससे? स्पेशलाइज्ड डिप्लॉयड सेल से फॉर्म होते हैं, जिसे हमने अभी पीछे क्या पढ़ा था? जर्म सेल। क्या बोला था मैंने उसे? जर्म सेल, ठीक है। तो ये किसकी बात कर रहे हैं? डिप्लॉयड सेल कौन सा स्पेशलाइज्ड सेल है? जर्म सेल। ये कैसा होता है? टू एन होता है। कैसा होता है? टू एन, राइट बेटा, इतना समझ में आया कि नहीं? आप देखिए, this specialised kind of cell division that reduces the chromosome number. ये स्पेशलाइज्ड टाइप ऑफ जो डिवीजन है जो कि क्या करता है, क्रोमोसोम के नंबर को रिड्यूस कर देता है by half, results in the production of haploid daughter cell.
बेटा मैंने पीछे जब बनवाया था डायग्राम तो वहां यही कराया था ना कि एक डिप्लॉयड सेल था जिसे मैंने जर्म सेल कहा था, राइट। उस जर्म सेल में मैंने meiosis वन कराई, दो सेल बने, meiosis 2 कराई तो वो दो सेल और दो सेल बनाएंगे तो टोटल चार सेल बने, जिनको हमने गैमीट कहा था, राइट। तो वो गैमीट में क्या थे, हैप्लॉइड क्या थे, क्रोमोसोम का सेट था पूरा एक, है ना। उन सेल को हमने हैप्लॉइड सेल कहा था और उनके अंदर एक क्रोमोसोम का पूरा सेट था। अब कैसे क्या होता है वो सब हम देखते हैं। उससे पहले आप जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया, जल्दी बताइए। ओके, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है तो हम आगे बढ़ते हैं बेटा। चलिए तो चलते हैं ब्लैंक स्लाइड पर। हम बात कर रहे हैं किसकी, एक सेल की। किसकी बात कर रहे हैं, सेल की। तो मैम बना लीजिए सेल, कलर सिलेक्ट है, बिल्कुल है। चलिए तो ये हमारा क्या हो गया बेटा, सेल। थोड़ा सेल है ना बोर्ड से बाहर चला गया, इसको अंदर ले आते हैं, है ना। ये सेल हो गया हमारा, क्लियर है। ये क्या है बेटा, सेल। इस सेल को हमने कहा डिप्लॉइड सेल, स्पेशलाइज्ड डिप्लॉइड सेल, जिसे हम कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं जल्दी बताइए, जिसे हम कहते हैं जर्म सेल। क्या कहते हैं, जर्म सेल, राइट। इस सेल को हम क्या कहते हैं, जर्म सेल। जैसे कि मैं बात करूं, ये मेरा जर्म सेल है। क्या है, मेरा जर्म सेल, ठीक है। कैसा है, डिप्लॉइड है। कैसा है, डिप्लॉइड। तो ये जर्म सेल कैसा है, डिप्लॉइड, मतलब टू एन कंडीशन। कैसी condition, two N condition. Two N condition का मतलब बेटा ह्यूमन में जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं एक डिप्लॉइड सेल में वो कितने होते हैं, 46। कितने होते हैं, 46, राइट। तो देखिए जब मैं, मैं कैसे बनी, एक सिंगल सेल से बनी, जो, जो कि क्या था, जायगोट। क्या बना था, जायगोट। अब जायगोट जब बना तो जायगोट से पहले क्या हुआ था, मेल और फीमेल गैमेट का फ्यूजन हुआ था। मतलब मेरे पापा का स्पर्म था, मम्मी का एग था, तो स्पर्म और एग का फ्यूजन हुआ तो क्या बना, जायगोट, जिससे मैं बड़ी हुई, पैदा हुई, राइट। अब बात क्या आती है कि जो पापा के क्रोमोसोम्स मुझ में आए, मम्मा के क्रोमोसोम्स आए, और मेरे जो सेल्स है उस हर सेल के अंदर पापा का सेट ऑफ क्रोमोसोम भी है, मम्मा का सेट ऑफ क्रोमोसोम भी है, तो मैं तो अब बनाऊंगी दोनों का, राइट। तो ये मेरा एक जर्म सेल है जिसमें एक सेट ऑफ क्रोमोसोम मतलब 23 क्रोमोसोम मेरे पापा के हैं, पैटर्नल क्रोमोसोम है, और 23 सेट ऑफ क्रोमोसोम मैटरनल है, मतलब मम्मा के हैं। क्लियर है? तो इसलिए तो आपको मेरे मम्मा और पापा दोनों के कैरेक्टर देखने को मिलेंगे मुझ में। चलिए भाई, तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, ये मैंने बना दिए 23 क्रोमोसोम्स, ऐसे मैंने 23 क्रोमोसोम्स बना दिए, ये हो गए मेरे ओके, ये जैसे कि मैं बात करूं, ये मम्मा का है, किसके है? मम्मा के, ठीक है। तो ये हो गए बेटा 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम। ओके, ये क्या हो गए? 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम। ये किसके हैं? मैटरनल क्रोमोसोम है। क्या है? मैटरनल क्रोमोसोम, मतलब मम्मा के क्रोमोसोम्स हैं। ये है मैटरनल क्रोमोसोम। क्लियर है? वहीं पर बात करती हूं किसकी? पैटर्नल क्रोमोसोम की, मतलब पापा से आए हुए क्रोमोसोम की। तो पापा से आए हुए क्रोमोसोम भी हम बना लेते हैं। क्या कर लेते हैं? बना लेते हैं। चलिए, तो यहां पर मैंने पापा के आए हुए क्रोमोसोम भी बना लिए, ये बना लिए। देखना बेटा, थोड़ा सा गौर करना मैं ऐसा क्यों कर रही हूँ, इसका पूरा मैं आपको एक्सप्लेनेशन दूंगी कि ऐसा मैंने क्यों किया है। देखिए क्या किया मैंने यहाँ पर, ये लाइन क्यों खींची थी मैम आपने, हमें तो समझ नहीं आया ये लाइन क्यों खींचना था आपको। यहाँ मैंने ये डैश लाइन से क्या बताया है कि ये क्रोमोसोम और इस क्रोमोसोम की जो पोजीशन है, जो लोकेशन है, वो सेम है। जैसे कि मैं बोलूं एक बिंदु यहाँ पर है, राइट, दूसरा बिंदु कहाँ पर है? यहाँ पर, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टली इन दोनों की पोजीशन क्या है? सेम है। कैसे मैंने एक लाइन ड्रॉ की और ये एक ही लाइन पे क्या कर रहे हैं? लाई कर रहे हैं, मतलब इन दोनों की पोजीशन क्या है? सेम। और इस पोजीशन को हम कहते हैं लोकस। क्या कहते हैं? लोकस, राइट। तो बेटा पोजीशन को हम क्या कहते हैं? लोकस। क्लियर है बेटा? तो ये कौन से क्रोमोसोम है? ये है हमारे पैटर्नल क्रोमोसोम, मतलब पापा के क्रोमोसोम। ये हो गए पैटर्नल क्रोमोसोम। अब ऐसे 23 क्रोमोसोम पापा के हैं और 23 क्रोमोसोम मम्मा के हैं, राइट। तो टोटल क्रोमोसोम कितने हो गए? 46। कितने हो गए? 46। क्लियर है? कितने हो गए? 46, जिसमें से 23 पापा के हैं और 23 मम्मा के हैं, राइट। तो यहां पर बेटा इन दोनों क्रोमोसोम को मैं क्या कहूंगी, जल्दी बताइए? होमोलोगस क्रोमोसोम। क्या कहूंगी? इन दोनों क्रोमोसोम को जो कि सेम पोजीशन पे प्रेजेंट है, उन क्रोमोसोम को मैं क्या कहूंगी? होमोलोगस क्रोमोसोम। तो बेटा ये क्रोमोसोम नंबर वन है, क्या है ये दोनों, क्या है? क्रोमोसोम नंबर वन, राइट। ये दोनों क्या है? क्रोमोसोम नंबर वन। ये क्या है? क्रोमोसोम नंबर टू। ऐसे टोटल क्या है बेटा, ये क्रोमोसोम के नंबर है। किसके नंबर है? क्रोमोसोम के नंबर है। तो यहाँ पर ऐसे टोटल क्रोमोसोम है कितने? 23। ओके, लास्ट जो है वो सेक्स क्रोमोसोम है, एक्स और वाई। क्लियर है? तो मेरे ये जो क्रोमोसोम है जो कि सेम लोकस पर है उनको हम कहते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम। क्या कहते हैं बेटा? Homologous chromosome. ओके, तो बेटा ये दो क्रोमोसोम जो है ये क्या कहलाएंगे? होमोलोगस क्रोमोसोम। होमो का मतलब होता है सेम, होमो का मतलब क्या होता है? सेम। बेटा देखो, कभी किसी चीज का मतलब पता करना है ना तो उसको ब्रेक करना सीखो। कैसे ब्रेक करना है मैम? देखिए, होमो का मतलब होता है सेम, होमो का मतलब होता है सेम, लोकस का मतलब होता है पोजीशन, ठीक है, लोकस का मतलब है पोजीशन। तो जो क्रोमोसोम सेम पोजीशन पर है उन क्रोमोसोम को हम होमोलोगस क्रोमोसोम कहते हैं। तो ये दोनों आपस में होमोलोगस है, ये आपस में होमोलोगस है, ये भी होमोलोगस है, ये भी होमोलोगस है, ये भी होमोलोगस है, और एक्स वाई जो क्रोमोसोम है ये भी क्या है? होमोलोगस क्रोमोसोम है। राइट, क्लियर है या नहीं जल्दी बताइए। तो होमोलोगस क्रोमोसोम की मैं बात करूं तो यहां पर इतना समझ में आ गया कि 23 और 23 का सेट होता है क्रोमोसोम का। अब इसका स्क्रीनशॉट ले लो। होमोलोगस क्रोमोसोम का क्या काम होता है, कैसे होता है, वो मैं आगे आपको बताऊंगी। जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए। अब देखिए यहाँ पर ये सारे पॉइंट्स हो गए थे क्लियर। आगे देखिए क्या बोल रहे हैं, this kind of division is called meiosis. ठीक है, इस प्रकार के डिवीजन को हम क्या बोलते हैं? meiosis कहते हैं। Meiosis ensures the production of haploid, haploid phase in the life cycle of sexually reproducing organism. ठीक है, तो बेटा meiosis किसको इंश्योर करती है जल्दी बताइए? हैप्लॉइड फेज को। किसके हैप्लॉइड फेज को? यहां पर उस ऑर्गेनिज्म की लाइफ साइकिल में जिसमें वो क्या करता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है। क्या करता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, राइट। अब देखिए, where is fertilization restores the diploid phase. अगर आपसे बोले कि एक लाइफ साइकिल है ऑर्गेनिज्म की, उसमें हैप्लॉइड फेज को कौन रिस्टोर करता है, तो आप बोलोगे meiosis, राइट। वहीं पर अगर आपसे पूछ लिया जाए, meiosis हमने बोल दिया सेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म में, वहीं पर आप बोलो कि डिप्लॉइड फेज जो है उसको कौन रिस्टोर करता है? फर्टिलाइजेशन। क्लियर है? तो गैमीट फॉर्मेशन किसको रिस्टोर करता है जल्दी बताइए? हैप्लॉइड साइकिल को। और डिप्लॉइड साइकिल को, डिप्लॉइड फेज को कौन रिस्टोर करता है? फर्टिलाइजेशन। क्लियर है? We come across meiosis during gametogenesis in plant and animals, right? तो बेटा प्लांट भी डिप्लॉइड होते हैं, एनिमल भी डिप्लॉइड होते हैं, ओके? तो यहाँ पर गैमेटोजेनेसिस क्या होती है? गैमीट formation process. क्या होती है गैमेटोजेनेसिस? गैमीट फॉर्मेशन प्रोसेस। तो यहाँ पर गैमीट फॉर्मेशन प्रोसेस क्या होती है, क्या होती है जल्दी बताइए। एक डिप्लॉयड सेल से, मतलब जर्म सेल से किसका बनाना, किसका बनना, गैमीट का बनना is called gamete formation process या gametogenesis, right. This leads to the formation of haploid organism. इसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पर हैप्लॉइड गैमीट फॉर्म होगा। क्या होगा, सॉरी ऑर्गेनिज्म बोल दिया मैंने, क्या बनेगा, हैप्लॉइड गैमीट। क्लियर है, जल्दी बताइए। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका फटाफट बेटा, बिना किसी देरी के इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया, बताइए। चलिए, तो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है, right. The key features of meiosis are as follows. क्या क्या की फीचर्स है meiosis के, जरा हम देख लेते हैं। क्या कर लेते हैं, जरा देख लेते हैं, है ना। तो क्या की फीचर्स है meiosis के, की फीचर्स ऑफ meiosis. तो देखिए हम चलते हैं की फीचर्स ऑफ meiosis के। तो meiosis involve two sequential cycle of nuclear and cell division called meiosis 1, ठीक है, एंड meiosis 2। तो बेटा meiosis में दो सिक्वेंशियल साइकिल चलती है, किसकी, न्यूक्लियर मतलब कैरियोकाइनेसिस की एंड साइटोकाइनेसिस की। पहली कैरियोकाइनेसिस हुई कब, meiosis 1 में। उसके बाद आपका क्या हुआ जल्दी बताइए, फिर साइटोकाइनेसिस हुई। यहाँ पर साइटोकाइनेसिस को इंटरफेस कहते हैं। क्या कहते हैं, बीच में जो साइटोकाइनेसिस होती है meiosis 1 एंड meiosis 2 के, उसको हम बोलते हैं इंटरफेस, ठीक है, इंटरफेस बोलते हैं। जल्दी बताइए क्या इंटरफेस बोलते हैं। ओके, देन उसके बाद क्या होगा, meiosis 2, और meiosis 2 के बाद जो साइटोकाइनेसिस होगी, क्लियर है, उसे हमने साइटोकाइनेसिस 2 बोल दिया। अब देखिए, but only single cycle of DNA replication. Okay, but बेटा यहां पर देखिए कैरियोकाइनेसिस दो बार हुई, साइटोकाइनेसिस दो बार हुई, बट यहां पर आपके क्या एक ही बार होगा, डीएनए का रेप्लिकेशन जो है वो एक ही बार होगा। क्या होगा, डीएनए का रेप्लिकेशन एक ही बार होगा। क्या इतना क्लियर है या नहीं, जल्दी बताइए। तो बेटा याद रखना आपको इंटरकाइनेसिस और इंटरफेज, है ना। तो देखिए यहाँ पर दो फेज है, इंटरकाइनेसिस और इंटरकेस फेज, ठीक है। तो पहले क्या होगा, इंटरफेज, क्या होगा, इंटरफेज। इंटरफेज में सारे ऑर्गेनेल्स डीएनए का रेप्लिकेशन हो गया। ये कहां पर हुआ है जल्दी बताइए, इंटरफेज में। कहां पर हुआ है, इंटरफेज में। ओके, इंटरफेज में डीएनए का रेप्लिकेशन हो गया, बिल्कुल मैम समझ में आ गया। डीएनए का रेप्लिकेशन हुआ, उसके बाद हुई है meiosis 1, ठीक है, क्या हो गई, meiosis 1। फिर क्या हुआ बेटा, इंटरकाइनेसिस, क्या हुई, इंटरकाइनेसिस।
ओके, क्या हुई? इंटरकाइनेसिस। इंटरकाइनेसिस के बाद होता है meiosis 2, और meiosis 2 के बाद, meiosis 2 में मतलब आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये जो एम वन लिखा है ना मैंने, ये क्या लिखा है? कैरियोकाइनेसिस। क्या लिखा है? कैरियोकाइनेसिस, राइट। ये क्या है? कैरियोकाइनेसिस, ठीक है। वहीं पर यहां पर क्या है? कैरियोकाइनेसिस। तो meiosis 2 की कैरियोकाइनेसिस और meiosis 1 की कैरियोकाइनेसिस, ओके। इसके बाद होता है बेटा साइटोकाइनेसिस। क्या होगा? साइटोकाइनेसिस। क्लियर है? तो ये पूरी एक प्रोसेस है जो कि हमें फॉलो करनी है। क्लियर है? तो डीएनए का रेप्लिकेशन किसमें होता है? इंटरफेज में, ना कि यहां पर आपके इंटरकाइनेसिस में। इंटरकाइनेसिस में डीएनए का रेप्लिकेशन नहीं होता, डीएनए का रेप्लिकेशन होता है इंटरफेस में। ओके, अब देखिए meiosis 1 initiated after the paternal chromosome, parental chromosome have replicated to produce identical sister chromatids at the S phase. तो यहां पर क्या बोला बेटा, meiosis 1 कब इनिशिएट होती है? जब पेरेंटल सेल में, मतलब जर्म सेल में क्या होता है, क्रोमोसोम जो होते हैं उनके, उसमें किसका रेप्लिकेशन हो जाता है, जल्दी बताइए, डीएनए का रेप्लिकेशन हो जाता है कब, जल्दी बताइए, एस फेज में। कब? एस फेज में। तो जो हमने होमोलोगस क्रोमोसोम बनाए थे वो कैसी कंडीशन में थे? मोनाड कंडीशन में। किस में थे? मोनाड कंडीशन में, मतलब उनमें क्रोमैटिड का नंबर कितना था? एक था। क्लियर है? जैसे कि मैं बात करूं यहां पर, ठीक है बेटा, ये होमोलोगस क्रोमोसोम है, क्या है? होमोलोगस क्रोमोसोम। और इस क्रोमोसोम पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ये उसका सेंट्रोमेयर है, ये क्या है उसका बीच में, ये सेंट्रोमेयर है ना, ये क्या है? सेंट्रोमेयर। और इसे हम क्या कहते हैं बेटा, इसे हम कहते हैं क्रोमैटिड। ये एक क्रोमैटिड है, कितनी है? एक क्रोमैटिड। अब क्या होगा, इंटरफेज आएगा। इंटरफेज में क्या होता है जल्दी बताइए। इंटरफेज में होता है G one phase, S phase and G two phase. Clear है? तो इंटरफेज में जी वन और एस फेज, जी वन में तो आपका मैक्सिमम जो ऑर्गेनेल है उनका डुप्लीकेशन हो जाता है, जो डीएनए रेप्लिकेशन में प्रोटीन, अ, जरूरी होते हैं, एंजाइम जरूरी होते हैं, उनकी सिंथेसिस हो जाती है। एस फेज में क्या होता है बेटा, डीएनए का रेप्लिकेशन। तो वहीं पर हम चलते हैं डीएनए के रेप्लिकेशन की तरफ। इसको जल्दी से आप हटवा दीजिए मैडम, तो ये हटवा दिया हमने। अब चलते हैं, देखिए ये क्या है बेटा, एक सेल है, ये क्या है, एक सेल, राइट। ये क्या हो गया, सेल।
ये सेल है जर्म सेल, कौन सा है? जर्म सेल, ठीक है। इस जर्म सेल में टोटल क्रोमोसोम कितने हैं? 46। कितने हैं? 46। तो यहाँ पर 46 क्रोमोसोम है। कितने हैं? 46 क्रोमोसोम है। ऐसे 46 क्रोमोसोम है, राइट। ऐसे कितने हैं? 46 क्रोमोसोम, 23 ये हो गए और वहीं पर दूसरी जगह 23 ये हो गए, तो ये हमारे होमोलोगस क्रोमोसोम हो गए, ठीक है। ये ट्वेंटी थर्ड है। अब ये वाला जो सेल है ये जाएगा किसमें? इंटरफेज में। किसमें जाएगा? इंटरफेज में। इंटरफेज में पहुंचा देते हैं, ठीक है। तो होता क्या है देखिए बेटा, इंटरफेज में जीवन फेज में जो क्रोमोसोम होते हैं वो किसके फॉर्म में होते हैं? क्रोमैटिड के फॉर्म में। किसके फॉर्म में? क्रोमैटिड के फॉर्म में। तो यहाँ पर ये जो क्रोमोसोम है वो ऐसे नहीं दिखेंगे, कैसे दिखेंगे? इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से क्या दिखेंगे आपको? क्रोमोसोम, ठीक है। तो ये दिख गए आपको क्रोमोसोम, दिख गए या नहीं दिखे जल्दी बताइए। तो ये आपको दिख गए क्रोमोसोम, इन्हें हम क्या कहेंगे? क्रोमैटिड्स, क्या क्रोमैटिन, ये है हमारे क्रोमैटिन, ओके। अब यहाँ पर क्या होगा बेटा, ये है हमारा जीवन फेज। क्या है? जीवन फेज। जीवन फेज के बाद आता है जी टू फेज। क्या आता है? जी टू फेज। तो हम बना देते हैं किसको? जी टू फेज को। जी टू फेज में क्या होगा, यहाँ देखिए मैंने टोटल कितने क्रोमोसोम बनाए, जरा गिनिए, काउंट कीजिए कितने क्रोमोसोम है टोटल। तो यहाँ आपको टोटल दिख रहे होंगे बेटा 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। तो चार आठ है, चार आपके ग्रीन है और चार कौन से रेड है, मतलब ऐसे 23 है और ये 23 है, टोटल 46 हो गए। तो हमने क्या किया बेटा, यहाँ पर जो चार क्रोमोसोम क्या थे, ब्लू थे, राइट। ये जो ब्लू थे इनका क्या हो गया, डुप्लीकेशन। तो यहाँ पर क्रोमोसोम का नंबर क्या हो गया, सेम, बट डीएनए का अमाउंट क्या हो गया, डबल। क्या हो गया, डीएनए का अमाउंट डबल, ठीक है। वहीं पर चार मैम कौन से थे, ग्रीन थे, तो यहाँ पर क्रोमोसोम का नंबर अभी सेम होगा बट डीएनए का अमाउंट डबल हो जाएगा। किसका अमाउंट डबल हो जाएगा, डीएनए का अमाउंट डबल हो जाएगा, राइट। तो ये कंडीशन बन गई। ये कंडीशन कौन सी है बेटा, यहाँ पर ये हो जाएगी आपकी जी टू और सॉरी एस फेज और जी टू में भी सेम होगी, इसलिए मैं जी टू भी लिख देती हूँ, ठीक है। क्या लिख देती हूँ, जी टू। अब ये कंडीशन हो गई। इसके बाद यहां पर ये कंडीशन किस में आई है बेटा आपकी, ये कंडीशन है इंटरफेज की। किसकी है, इंटरफेज की। अब इंटरफेज कंप्लीट हो गया है ना, जी टू फेज आ गया। जैसे ही जी टू खत्म हुआ, इनिशिएशन हुआ meiosis वन के प्रोफेज का। किसका, meiosis वन के प्रोफेज का। तो meiosis वन के प्रोफेज में यही वाला स्ट्रक्चर जाएगा, ठीक है, चला गया। तो हमने क्या किया, इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए। तो यहां पर देखिए बेटा क्या हुआ, ये जो है ये जो सेल है ना बेटा, ये सेल जो है जी टू को पार करके आया है। किसको पार करके आया है? प्रोफेज में आ गया, राइट। तो प्रोफेज में ये क्या है बेटा? प्रोफेज वन। क्या है? प्रोफेज वन, meiosis वन का प्रोफेज वन। किसका? meiosis वन का प्रोफेज वन, meiosis वन का प्रोफेज वन। इसमें meiosis वन में प्रोफेज वन ही होगा, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर प्रोफेज वन का ये कौन सा फेज है? लेप्टोटीन फेज, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोफेज में कितने फेज होते हैं? पांच फेज होते हैं, जिसका पहला फेज होता है लेप्टोटीन, राइट। तो ये कौन सा फेज है बेटा? लेप्टोटीन। प्रोफेज का कौन सा फेज है? लेप्टोटीन, राइट। तो लेप्टोटीन में बेटा क्या होता है? देखिए, एल से लेप्टो, एल से लाइट, एल से लेप्टो, एल से लाइट। तो यहाँ पर लेप्टोटीन जो स्टेज है इसमें क्या होता है? क्रोमोसोम जो होते हैं लाइट माइक्रोस्कोप में विजिबल होते हैं, राइट। क्रोमोसोम जो है वो विजिबल होते हैं किसमें? लाइट माइक्रोस्कोप में, ठीक है। तो क्रोमोसोम जो है वो विजिबल होते हैं, visible in light microscope. Clear है बेटा, इतना समझ में आया? तो लाइट माइक्रोस्कोप में क्या विजिबल है? क्रोमोसोम। इतना क्लियर है। इस स्टेज में मैम होता क्या है? तो बेटा यहाँ पर क्रोमोसोम का कंडेंसेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है? Condensation of chromosome, condensation of chromosome. तो क्रोमोसोम का कंडेंसेशन हो गया। और क्या होता है बेटा? यहां पर होता है बेटा डिसइंटीग्रेशन, डिसइंटीग्रेशन ऑफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है। क्या हो गया? डिसइंटीग्रेशन ऑफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है। और क्या होगा यहां पर? एस से spindle fibre formation, spindle fibre, spindle fibres formation just visible. तो यहाँ पर ऐसा लगता है कि स्पिंडल फाइबर फॉर्मेशन बस स्टार्ट ही हुआ है, ठीक है, फॉर्मेशन जस्ट विजिबल, ठीक है। तो यहाँ पर स्पिंडल फाइबर फॉर्मेशन क्या हुआ है, विजिबल हुआ है, राइट। चलिए, तो ये तो हो गया meiosis 1 के प्रोफेज 1 का कौन सा फेज, लेप्टोटीन स्टेज। कौन सी हो गई, लेप्टोटीन स्टेज। तो यहाँ पर क्या होगा बेटा, लेप्टोटीन स्टेज में आपको क्या देखने को मिलेगा, यहाँ देखिए लेप्टोटीन स्टेज में आपको डीएनए जो है, है ना, वो डीएनए में क्या हो जाएगा, कंडेंसेशन। ये किसमें आ-, किसमें था बेटा, जल्दी बताइए, ये था किसमें, जी टू फेज में। जैसे ही लेप्टोटीन में आया मतलब यहाँ पर क्या हो गया, कंडेंसेशन स्टार्ट हो गया, मतलब ये कैसा स्टे-, स्टेज बन जाएगा, कैसा स्ट्रक्चर बन जाएगा, जल्दी बताइए। यहाँ पर ये बन जाएगा इस तरीके का स्ट्रक्चर। क्यों ऐसा क्यों बना मैम, क्योंकि अब डीएनए का रेप्लिकेशन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर एक क्रोमोसोम के कितने, जल्दी बताइए कितनी क्रोमैटिड होगी, दो दो, कितनी होगी, दो दो, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा कर लेती हूँ मैं क्योंकि वहां पर बन नहीं रहा पूरा, ठीक है। तो यहाँ कितने क्रोमोसोम होंगे बेटा, टोटल 46 ही होंगे। कितने होंगे, 46, ऐसे 46 क्रोमोसोम होंगे, ठीक है। तो ऐसे आपको 46 क्रोमोसोम दिखेंगे। क्या दिखेंगे, 46 क्रोमोसोम। तो ये क्या है बेटा, लेप्टोटीन। क्या है ये, लेप्टोटीन स्टेज। लेप्टोटीन के बाद आएगा जाइगोटीन। किसका, प्रोफेज की दूसरी स्टेज, दैट इज जाइगोटीन। तो जाइगोटीन में क्या होता है देखिए, जाइगोटीन में क्या होगा, कलर वाइट ही है, हाँ। तो जाइगोटीन में क्या होगा बेटा देखिए, यहां पर जाइगोटीन में क्या होता है, जो होमोलोगस क्रोमोसोम है, कौन है बेटा, होमोलोगस क्रोमोसोम, उनके बीच में क्या बन जाता है, जल्दी बताइए, उनके बीच में क्या बन जाएगा, रिश्ता, मतलब यहाँ ब्रिज फॉर्मेशन हो जाएगा, राइट। तो यहाँ देखिए बेटा, ये एक क्रोमोसोम हो गया, ये दूसरा क्रोमोसोम हो गया, और दोनों कैसे हैं आपस में, होमोलोगस। क्यों बोला मैम आपने होमोलोगस, क्योंकि दोनों सेम पोजीशन पर प्रेजेंट है, राइट, है या नहीं, जल्दी बताइए। तो ये होमोलोगस क्रोमोसोम जो है बेटा, इनके बीच में क्या बन जाता है, ब्रिज बन जाता है। क्या बन जाता है, ब्रिज। कैसा ब्रिज बन जाता है बेटा, तो यहां पर बन गया ये ब्रिज, ये बन गया ब्रिज, ये बन गया ब्रिज, राइट। तो ये क्या हो गया बेटा, ब्रिज किसके बीच में बना? होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में। नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में ब्रिज फॉर्मेशन नहीं होगा। तो इसे मैंने क्या बोला, इस ब्रिज को मैंने बोला साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। क्या बोला बेटा? साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। तो प्रोफेज वन का ये कौन सा स्टेज है, जल्दी बताइए। प्रोफेज वन की ये कौन सी स्टेज है? ये हो जाएगी हमारी, कौन से कलर से लिखा है, रेड से। कौन सी स्टेज हो जाएगी? जाइगोटीन। कौन सी हो जाएगी? जाइगोटीन। कौन सी स्टेज हो गई? जाइगोटीन। जाइगोटीन में क्या हुआ बेटा, जल्दी बताइए। सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स, राइट। क्या? सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन। तो यहां पर बेटा क्या हुआ है? सिनेप्टोनीमल नीमल कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन, ठीक है। क्या हुआ? सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन, राइट। दूसरा क्या है बेटा? सिनेप्सिस। क्या हुई है? सिनेप्सिस। सिनेप्सिस का मतलब क्या होता है मैम? सिनेप्सिस का मतलब होता है बेटा पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम। तो यहां पर क्या हुआ बेटा? पेयरिंग हुई है किसकी? होमोलोगस क्रोमोसोम की। कैसे हुई है पेयरिंग? इस सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स की वजह से। मतलब इस ब्रिज पर कौन आया है जल्दी बताइए? क्रोमोसोम नंबर वन और क्रोमोसोम नंबर वन, और दोनों ने क्या किया? हैंडशेक किया, राइट। मतलब दोनों के बीच में क्या हुई? पेयरिंग हुई। तो ये एक वो रस्सी है जो किसको जोड़ रही है जल्दी बताइए? Chromosome number one and chromosome number one को, ठीक है। तो यहाँ पर ये रस्सी जो है वो कहलाती है सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स, जो कि दोनों को बांध के रखती है किसको? Chromosome number one and chromosome number one को। क्लियर है? चलिए बेटा इतना समझ में आया कि नहीं? तो यहां पर क्या हुई है? पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप जो है बेटा यहां पर क्या देखने को मिल रही है आपको? नेक्स्ट जो मिल रहा है बाइवैलेंट, बाइवैलेंट जस्ट विजिबल, ठीक है बेटा। तो यहां पर क्या हो रहा है आपको? बाइवैलेंट देखने को मिल रहा है। बाइवैलेंट का मतलब क्या है? यहां पर ये दोनों क्या आ रहे हैं? पास पास में आ रहे हैं। तो ऐसा लग रहा है दो जो होमोलोगस क्रोमोसोम है वो चिपक गए, राइट। तो बाइवैलेंट और मैं क्या बोलती हूँ, बाइवैलेंट और टेट्राड, सॉरी बाइवेलेंट और tetrad just visible, just visible, right. तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? इतना समझ में आया कि नहीं यहाँ तक बेटा? अब नेक्स्ट जो स्टेप है, नेक्स्ट प्रोसेस जो है प्रोफेज वन की, हमने पढ़ ली जाइगोटीन, अब आती है पैकाइटीन। क्या आती है? पैकाइटीन। तो देखिए पैकाइटीन में क्या होता है, देख लेते हैं पैकाइटीन में क्या होता है। यहां देखिए ये क्या है, सेल, क्लियर है। यहां पर देखिए हमने बनाए थे होमोलोगस क्रोमोसोम, राइट। तो यहां पर ये हो गए हमारे होमोलोगस क्रोमोसोम, ये क्या हो गया, होमोलोगस क्रोमोसोम। तो अभी तक हम चार ही बना रहे थे आई थिंक, है ना, तो अभी भी हम चार ही बनाएंगे। ऐसे कितने होते हैं, 46 होते हैं ना, ठीक है। तो ये एक होमोलोगस क्रोमोसोम हो गया। अब बेटा पैकाइटीन में क्या होते हैं, ये जो होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं, ये तो एक सेट ऑफ क्रोमोसोम है, ये इसका होमोलोगस क्रोमोसोम ये हो गया, राइट। तो यहां पर क्या होते हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में क्या हो जाती है, पेयरिंग। क्या हो जाती है, पेयरिंग, राइट। होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में क्या हो जाती है, पेयरिंग। ये हो गई पेयरिंग। तो कहाँ हो गई थी, जल्दी बताइए, पेयरिंग तो कहाँ हो गई थी, सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स कहाँ बन गया था, जल्दी बताइए। वो तो बन गया था मैम हमारे जाइगोटीन फेज में। बट यहां पर क्या होगा बेटा, अब ब्रिज बन गया, ब्रिज बन गया तो पास पास में आएंगे होमोलोगस क्रोमोसोम, और जैसे ही होमोलोगस क्रोमोसोम पास आएंगे इनके बीच में क्या होगा, हैंडशेक। क्या होगा, हैंडशेक, राइट। इसे हम कहते हैं रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल। क्या कहते हैं, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल। तो रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल क्या होता है, देखिए ये होमोलोगस क्रोमोसोम है दो, है ना, chromosome number one, chromosome number one, पास में आए इनकी क्रोमैटिड, और क्रोमैटिड जिस पार्ट पे क्या हो रही है, जुड़ रही है, एक दूसरे से कनेक्ट हो रही है, तो यहां पर इस पार्ट को हम क्या बोलेंगे, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल। जब दो होमोलोगस क्रोमोसोम की क्या यहाँ पर सिस्टर क्रोमैटिड्स या non sister chromatids, homologous chromosome की जो क्रोमैटिड्स होती है उन्हें हम नॉन सिस्टर क्रोमैटिड्स बोलते हैं। यहाँ पर नॉन सिस्टर क्रोमैटिड्स पास में आ रही है और उनके बीच में फ्रेंडशिप हो रही है, एक बॉन्ड बन रहा है, एक नोड्यूल बन रहा है, जिसे हम रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल कहते हैं, राइट। क्लियर है बेटा, जल्दी बताइए, क्लियर है? तो ये क्या है बेटा, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल। ये क्या है, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल।
हाँ, तो ये क्या है? रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल। और बेटा ये रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल जो है वो किसकी मदद से बना है बेटा? By the help of, by the help of recombinase enzyme. Recombinase enzyme ने क्या बनवाया? रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल, राइट। तो रिकॉम्बिनेज क्या है बेटा? यहाँ पर रिकॉम्बिनेज जो है वो क्या है? यहाँ पर आपका एंजाइम है, राइट। रिकॉम्बिनेज क्या है बेटा? एंजाइम है। ओके, क्लियर हुआ या नहीं? जल्दी बताइए, ये क्लियर हुआ या नहीं? तो यहाँ पर क्या हो गया? रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल बन गया, मतलब दोनों की जो नॉन सिस्टर क्रोमैटिड्स है होमोलोगस क्रोमोसोम की वो पास पास आ गई। अब देखिए, आप किसी से मिलने गए, ठीक है, आप किसी के घर पे गए तो आप क्या लेकर जाओगे? गिफ्ट लेकर जाओगे कि नहीं? और वो भी आपको गिफ्ट देंगे, रिटर्न गिफ्ट देंगे कि नहीं? तो यहाँ पर क्या होता है बेटा, जहाँ पर रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल बनता है वहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर रिटर्न गिफ्ट मिलते हैं। मतलब इसका कुछ पार्ट, इस ग्रीन वाले क्रोमोसोम का कुछ पार्ट जीन यहाँ ट्रांसफर हो जाएंगे और इसके यहाँ ट्रांसफर हो जाएंगे, राइट। तो यहाँ पर क्या हो रहा है बेटा? क्रॉसिंग ओवर। क्या हो रहा है? क्रॉसिंग ओवर। तो यहाँ पर क्या होता है, रिकॉम्बिनेशन पार्ट में क्या होता है, क्रॉसिंग ओवर होता है, जिसकी वजह से आपने सुना होगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की वजह से वेरिएशन आता है। वो वेरिएशन क्यों आ रहा है? क्योंकि meiosis के दौरान पर होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में क्या होता है, क्रॉसिंग ओवर होता है। यहाँ पर जेनेटिक मटेरियल में एक्सचेंज होता है, राइट। पैटर्नल और मैटरनल क्रोमोसोम के, अ, वजह से यहाँ पर रिकॉम्बिनेशन आपको क्रोमोसोम मिलेगा, राइट। अ, क्रोमोसोम में क्या मिलेगा? रिकॉम्बिनेशन मिलेगा। क्लियर है? तो ये समझ में आ गया। और कुछ पॉइंट लिखना है क्या इसमें? बिल्कुल लिखना है। यहाँ पर बेटा इस स्टेज में जो बायवैलेंट और टेट्राड है, ये अब तो एक लग रहा है ना, तो यहाँ पर बेटा बायवैलेंट और टेट्राड जो है पास पास दिख रहे हैं कि नहीं? बायवैलेंट और टेट्राड जो है, टेट्राड मतलब जिसके चार क्रोमेटिड है, दो ये दो ये, चार हो गए, और टेट्राड क्लियरली, क्लियरली विजिबल। तो बायवैलेंट और टेट्राड इस स्टेज में क्या होते हैं, क्लियरली विजिबल होते हैं, राइट। तो ये हो गया हमारा कौन सा स्टेज, पैकाइटीन। क्या हो गया, पैकाइटीन। ओके, तो ये हो गया हमारा कौन सा स्टेज, पैकाइटीन। और नेक्स्ट स्टेज है वो कौन सा हो जाएगा, डिप्लोटीन। क्या होगा, डिप्लोटीन। अब क्रॉसिंग ओवर हो गया तो क्या इनका पास होना जरूरी नहीं। अब ये क्या होंगे, खुलेंगे। और जब ये खुलेंगे तो देखिए, जब ये होमोलोगस क्रोमोसोम चिपक गए, पास में आ गए, ठीक है, क्या हो गया, बिल्कुल पास में आ गए और पास में आ जाते हैं, बिल्कुल ऐसे हो जाते हैं ये, है ना। मैं बिल्कुल समझाने के लिए आपको थोड़ा सा दूर बना दिया है, बट ये होते कैसे एग्जैक्टली, ऐसे हो जाते हैं, ऐसे, ठीक है। तो इस प्रकार का स्ट्रक्चर बनता है यहाँ पर। और खुलने के बाद अगर आपको यहाँ कंफ्यूजन हो रहा है, क्योंकि मेरे को रिकॉम्बिनेशन नॉड्यूल दिखाना था, अगर आपको यहाँ कोई कंफ्यूजन होता है तो प्लीज आप इसको इस तरीके से बना लेना, ठीक है। एक मिनट, इस तरीके से बना लेना बिल्कुल चिपका के, राइट, नहीं तो आप बोलो मैम, ठीक है। तो इस तरीके का स्ट्रक्चर बनता है और इसे हम क्या बोलते हैं, रिकॉम्बिनेशन नॉड्यूल, जहां पर ये क्या हो रहे हैं, मिल रहे हैं, राइट। इसे हम क्या बोलते हैं, रिकॉम्बिनेशन नॉड्यूल, जहां पर इनका क्या हो रहा है, मिलन हो रहा है, राइट, क्लियर है। अब इसके बाद आता है क्या, जल्दी बताइए, इसके बाद आता है आपका कौन सा फेज, इसके बाद आएगा आपका next phase, that is diplotene. तो क्या हो गया, ये रिकॉम्बिनेशन नॉड्यूल बना है, ऐसे जुड़े, अब क्या होंगे, ये खुलेंगे, तो ऐसा स्ट्रक्चर बन जाएगा, इस तरीके का एक स्ट्रक्चर बन जाएगा जिसे हम कहेंगे काइज्मा। क्या बोलेंगे, काइज्मा, राइट। तो देखिए बेटा अब क्या होता है यहाँ पर, इसको हटा दूं, इसको हटा दूं, चलिए तो इसको हटा देते हैं जरा। तो बेटा अब देखिए, अब जो नेक्स्ट फेज आ रहा है वो कौन सा हो जाएगा हमारा, पैकाइटीन हो गया। अब नेक्स्ट फेज है हमारा डिप्लोटीन। क्या है, डिप्लोटीन। तो डिप्लोटीन में क्या होता है देखिए, व्हाइट कलर सेलेक्ट है, हाँ, तो देखो डिप्लोटीन में क्या होता है बेटा, हाँ डिप्लोटीन स्टेज में क्या होता है बेटा, ये ऐसा दिखा रही हूं मैं क्योंकि बिल्कुल चिपके होते हैं, ये पास पास में हो जाते हैं। तो डिप्लोटीन में क्या होते हैं, ये जो होमोलोगस क्रोमोसोम बिल्कुल जुड़े हुए थे ना, अब ये क्या होते हैं, ओपन होते हैं और सिर्फ उसी पार्ट से जुड़े रहते हैं जहां पर क्या हुआ था, रिकॉम्बिनेशन नॉड्यूल फॉर्म हुआ था, उसी पार्ट पर क्या होते हैं, जुड़े रहते हैं, बाकी जगह से ये क्या हो जाते हैं, ओपन हो जाते हैं, राइट। तो देखिए इस तरीके का स्ट्रक्चर बनता है ये।
इसी पार्ट से जुड़े रहते हैं, बाकी जगह से ये हट जाते हैं, राइट। इसी पार्ट से जुड़े रहते हैं जहां पर क्या बना था, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल, राइट। ठीक है, तो ये सिर्फ उसी पार्ट से जुड़े हैं जहां पर क्या बना था, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल। यहाँ ये बहुत पास पास थे और यहाँ पर सिर्फ उसी पार्ट से जुड़े हैं जहां पर क्या था, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल था, राइट। इतना क्लियर हुआ या नहीं? ठीक है, तो बेटा डिप्लोटीन फेज में क्या होता है, देखिए डिप्लोटीन फेज में क्या होता है, यहाँ पर होता है डिसोल्यूशन ऑफ सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। क्या होता है, dissolution of synaptonemal, dissolution of synaptonemal complex, right. और यहाँ पर होमोलोगस क्रोमोसोम जो है वो जुड़े रहते हैं सिर्फ उसी स्टेज से जहां पर क्या होता है, काइज्मा, मतलब जहां पर रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल बना था उसी स्टेज से क्या होते हैं बेटा, होमोलोगस क्रोमोसोम जुड़े रहते हैं, राइट। तो देखिए होमोलोगस क्रोमोसोम जो है वो किस पार्ट से जुड़े रहते हैं, जहां पर क्या बना था, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल। तो यहाँ पर क्या होता है, काइज्मेटा, काइज्मेटा फॉर्मेशन। क्या होता है बेटा यहाँ पर, काइज्मेटा फॉर्मेशन। काइज्मेटा फॉर्मेशन क्या होता है, एक्स शेप स्ट्रक्चर बनता है। क्या होता है, एक्स शेप स्ट्रक्चर बनता है, एक्स शेप स्ट्रक्चर, राइट। और ये एक्स शेप स्ट्रक्चर जो है किसकी वजह से बना है, जल्दी बताइए। ये एक्स शेप स्ट्रक्चर जो है ये बना है वहां से जहां पर क्या था, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल, राइट। तो यहां पर क्या था, यहां पर क्या था बेटा, इस पार्ट पे, अरे शिट क्या हो गया ये, क्या हो गया ये, यहां पर क्या होता है, recombination takes place, right, takes place. अब ये बेटा यहाँ पर होमोलोगस क्रोमोसोम जो है वो कंप्लीटली अलग-अलग नहीं हुए, यहाँ बहुत जुड़े रहते हैं, बिल्कुल फ्यूज रहते हैं, इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है, बता चुकी हूं मैं, राइट। क्यों ऐसा बनाया है क्या आप समझ पाओ। इस तरीके से बेटा क्या होता है, यहाँ पर होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं, बिल्कुल जुड़े होते हैं, पास पास में होते हैं इस तरीके से, ऐसे, राइट। और यहाँ पर क्या हो गया, दूर दूर हो गए, खुल गए, सिर्फ उसी पार्ट से जुड़े हैं जहां पर क्या था, जहां पर रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल बना था। ये हो गया हमारा डिप्लोटीन स्टेज। क्या हो गई बेटा, diplotene stage, diplotene stage, right. Next step जो होती है इसी की, वो होती है डायकाइनेसिस। डायकाइनेसिस में क्या होता है, कंप्लीट डिसोल्यूशन हो जाता है किसका, सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स का। तो वो भी मैं बना लेती हूँ, पहले जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है, जल्दी बताइए। तो फिर इसके बाद हम क्या पढ़ने वाले हैं, जल्दी बताइए। अब बेटा नेक्स्ट स्टेप जो है meiosis में प्रोफेज वन की, वो है डायकाइनेसिस, राइट। तो डायकाइनेसिस में क्या होता है, देखिए जैसे कि अभी हमने देखा था डिप्लोटीन में क्या था बेटा, काइज्मा फॉर्मेशन हुआ था। क्या हुआ था, काइज्मा फॉर्मेशन। काइज्मा फॉर्मेशन क्या था, वहां पर क्या हुए थे, जो होमोलोगस क्रोमोसोम थे उसमें वो पार्ट जहां पर रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल बना था वहां पर वो अटैच थे और एक शेप स्ट्रक्चर बना था जिसे हमने काइज्मा फॉर्मेशन कहा था, राइट। और वहां पर क्या हुआ था, सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स का डिसोल्यूशन स्टार्ट हो गया था। बट अब जो है यहाँ पर जो नेक्स्ट स्टेप है जिसे हम डिप्लोटीन कह रहे हैं या डायकाइनेसिस, जल्दी बताइए डायकाइनेसिस, राइट। तो डायकाइनेसिस में क्या होता है, यहाँ पर जो होमोलोगस क्रोमोसोम है बेटा वो सेपरेट हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, सेपरेट। जैसे कि मैं बात करूं यहाँ पर क्या हुआ था, यहाँ पर रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल बना था, तो इसका जो होमोलोगस क्रोमोसोम था ना उसका पार्ट इसमें आ जाएगा, ये आ गया देखिए, ठीक है, और ये वैसे का वैसे है। और यहाँ पर भी रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल बना था, तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा जल्दी बताइए, ये आ गया, क्लियर है। तो यहाँ पर भी क्या हो गया जल्दी बताइए, यहाँ पर भी आपका क्या आ जाएगा, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल की वजह से यहाँ पर क्या हो गया, क्रॉसिंग ओवर। उस क्रोमोसोम के जो आपकी मैटरनल या पैटर्नल क्रोमोसोम था इनके बीच में क्या हो गया, क्रॉसिंग ओवर। मतलब इस क्रोमोसोम का कुछ पार्ट उस क्रोमोसोम में चला गया और उस क्रोमोसोम का कुछ पार्ट इस क्रोमोसोम में चला गया। बना के बताती हूँ, राइट। चलिए तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ बेटा, ये देखो, ये हुआ, ये देखो, जरूरी नहीं है इतना बड़ा पार्ट आए, है ना, जितने पार्ट में क्रॉसिंग ओवर हो रहा है उतना पार्ट भी आ सकता है, राइट। तो यहाँ पर ये क्या शो कर रहा है बेटा, क्रॉसिंग ओवर को। किसको शो कर रहा है, क्रॉसिंग ओवर को। तो ये यहाँ पर भी क्या हुआ है, क्रॉसिंग ओवर। क्या हुआ है, क्रॉसिंग ओवर। तो ये दिख रहा है आपको क्रॉसिंग ओवर, राइट।
ये क्या दिख रहा है बेटा आपको? क्रॉसिंग ओवर। क्लियर है बेटा? यहां पर क्या होगा? यहां पर भी हुआ है क्रॉसिंग ओवर, तो यहां पर भी दिखाते हैं हम किस तरीके से दिखाएंगे क्रॉसिंग ओवर, इस तरीके से। तो यहां पर क्या हो गया? कंप्लीट डिसोल्यूशन हो गया किसका? सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स का। किसका? सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स का। तो ये कौन सी स्टेज है बेटा? डायकाइनेसिस। कौन सी स्टेज है? डायकाइनेसिस। तो कौन सी स्टेज हो गई ये? डायकाइनेसिस, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो डायकाइनेसिस स्टेज में क्या हुआ था यहां पर बेटा? यहां पर हुआ है complete dissolution, complete dissolution of synaptonemal complex, right. और क्या हुआ बेटा? सेपरेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम। यहां पर होमोलोगस क्रोमोसोम क्या हो गए? सेपरेट हो गए, राइट। इतना क्लियर हुआ बेटा? सेपरेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम। चलिए तो फटाफट बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। कि आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है तो हम बढ़ते हैं आगे, राइट। चलिए तो बेटा ये वाला पार्ट हमारा कंप्लीट हो चुका था। अब देखिए क्या बोल रही है आपकी ncert. Meiosis involves pairing of homologous chromosomes. हमने ये सारी चीजें पढ़ चुके हैं, सिर्फ अब हमें रीड करना है। meiosis में क्या होता है? पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम। किसकी पेयरिंग होती है? होमोलोगस क्रोमोसोम्स की। And recombination between non sister chromatids of homologous chromosome. बेटा ये आपको क्लियर है ना, नॉन सिस्टर क्रोमैटिड क्या होती है, सिस्टर क्रोमैटिड क्या होती है? मैंने जब आपको cell cycle पढ़ाया था वहां पर आपको क्लियर कर दिया था। अगर अभी भी कोई डाउट है तो कोई दिक्कत नहीं। जैसे कि हम बात करें, ये एक क्रोमोसोम है, ये क्या है? एक ये क्या है बेटा? एक क्रोमोसोम, राइट। ये दूसरा क्रोमोसोम था, क्रोमोसोम नंबर वन, राइट। ये क्रोमोसोम नंबर वन है, ये भी क्रोमोसोम नंबर वन है, ठीक है। दोनों क्या है आपस में? होमोलोगस क्रोमोसोम है। ये क्या है? होमोलोगस क्रोमोसोम, क्लियर है। तो यहां पर बेटा क्या है, ये दोनों जो क्रोमैटिड्स है ये आपस में क्या है? सिस्टर क्रोमैटिड्स। ये क्या है? सिस्टर क्रोमैटिड्स, राइट। और ये, ये और ये आपस में क्या है? नॉन सिस्टर क्रोमैटिड। तो बेटा जो क्रॉसिंग ओवर होती है वो किसके बीच में होती है? Non sister chromatids of homologous chromosome के बीच में। किसके बीच में? Non sister chromatids of homologous chromosome. किसके बीच में होती है? Non sister chromatids of homologous chromosome. क्या क्लियर है? जल्दी बताइए। अब आगे देखिए, four haploid cells are formed at the end of meiosis two. अभी हमने क्या किया बेटा? meiosis वन किया। क्या किया? meiosis वन। और meiosis वन में भी हमने क्या किया? प्रोफेज वन ही किया है, अभी पूरा meiosis वन भी कंप्लीट नहीं किया, उसकी पहली ही स्टेज करी है, राइट। तो बेटा meiosis 2 जब कंप्लीट हो जाती है तो यहाँ पर आपको कितने मिलते हैं? चार हैप्लॉइड सेल मिलते हैं। क्या मिलते हैं? चार हैप्लॉइड सेल। माइटोसिस से आपको दो सेल मिलते हैं, डिप्लॉइड मिलते हैं। meiosis में आपको चार हैप्लॉइड सेल मिलते हैं, राइट। तो बेटा जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, तो चलते हैं आगे। Meiotic events can be grouped under the following phases. दो फेज होते हैं meiosis में, meiosis one and meiosis two. Meiosis one के अंदर भी कौन-कौन से फेजेस होते हैं? Prophase one, metaphase one, anaphase one and telophase one. बेटा याद रखना meiosis 2 जो है बिल्कुल एग्जैक्ट सेम है किसके जैसे? माइटोसिस के जैसे। तो meiosis two similar to mitosis, similar to mitosis, right. तो माइटोसिस के सिमिलर कौन है? meiosis 2, ठीक है। इसमें क्या आते हैं? प्रोफेज टू आता है, मेटाफेज टू आता है, anaphase two and telophase two, right. तो जल्दी से बेटा बिना किसी देरी के इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए आगे बढ़े।
अब देखिए meiosis वन में हम प्रोफेज वन की बात करें तो प्रोफेज वन में क्या है? Prophase of the first meiotic division, prophase of the first meiotic division is typically longer, ठीक है। meiosis वन का सबसे लॉन्गर फेज कौन सा है बताइए? प्रोफेज, ठीक है, प्रोफेज वन। तो यहाँ पर meiosis का सबसे लॉन्गर फेज है प्रोफेज वन, क्लियर है, and more complex when compare to prophase of mitosis. और बेटा ये माइटोसिस के प्रोफेज से काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी एक्टिविटीज होती है, राइट। अब देखिए इट हैज बीन फर्दर, इसे हमने फिर से डिवाइड किया है, ओके। पहले हमने प्रोफेज रखा meiosis one, meiosis two, meiosis one में प्रोफेज वन, प्रोफेज वन को भी सब डिवाइड किया हमने पाँच फेजेस में, सब divided into the following five phases based on the chromosomal behavior. It means leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis, right? तो एक प्रोफेज के अंदर कितने फेज होते हैं, सब डिवाइड किया उसको कितने फेज में, पाँच फेज में, राइट। तो हमने अभी पढ़ा है कि प्रोफेज जो है, प्रोफेज वन जो है सब डिवाइडेड, सब डिवाइडेड इनटू फाइव फेजेस। और वो पाँच फेजेस कौन से हैं जल्दी बताइए, वो पाँच फेजेस कौन से हैं बेटा? पहला है आपका लेप्टोटीन, दूसरा है जाइगोटीन, पैकाइटीन, डिप्लोटीन एंड आखिरी है डायकाइनेसिस, राइट। तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है बताइए, तो हम आगे बढ़ जाते हैं। तो देखिए <clears throat> during leptotene stage the chromosomes become gradually visible under the light microscope. L से लेप्टोटीन, एल से लाइट, राइट। तो यहाँ पर बेटा लेप्टोटीन स्टेज में क्या होता है, क्रोमोसोम जो है वो लाइट माइक्रोस्कोप में क्या होता है, विजिबल होता है। क्या होता है? Visible, right. The compaction of chromosomes continues. Compaction का मतलब क्या है? यहाँ पर ये कंडेंस्ड हो रहे हैं। Compaction of chromosomes continues throughout leptotene. ठीक है, तो बेटा लेप्टोटीन स्टेज में क्या होता है? क्रोमोसोम का कंडेंसेशन होता है। क्या होता है? कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम। क्लियर है? दिस इज फॉलोड बाय, इसके बाद क्या होता है? Second stage of prophase one, that is zygotene, right. तो जाइगोटीन में क्या होता है जल्दी बताइए? साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पर सिनेप्सिस होती है किसके बीच में? साइनेप्सिस का मतलब होता है पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम। और क्या था यहाँ पर? बायवैलेंट और टेट्राड जो है वो जस्ट क्या हुआ है? विजिबल हुआ है। ठीक है, स्टार्ट हुआ है विजिबल होना। तो ये हमारी जाइगोटीन स्टेज हो गई, राइट। चलिए, तो दो स्टेज हमने पढ़ ली, लेप्टोटीन एंड जाइगोटीन। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। ओके, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? अब चलते हैं हम next. During this stage chromosome start pairing together. इस स्टेज में किसकी बात कर रहे हैं बेटा? ये जाइगोटीन की। तो इस स्टेज में क्या होता है? पेयरिंग हो जाती है। ठीक है, pairing together and this process association called, इस प्रोसेस को, पेयरिंग को हम क्या कहते हैं? साइनेप्सिस कहते हैं। क्या कहते हैं? साइनेप्सिस। तो साइनेप्सिस का मतलब क्या होता है बेटा? पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम। बेटा मैं यहाँ क्यों लिखवाती हूँ बार बार? ठीक है, क्योंकि आप ncert में लिखो साथ में, राइट। पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम। ठीक है, बच्चे कंफ्यूज होते हैं, इसीलिए ncert में पेंसिल से, पेन से, जिससे भी लिखना है उससे लिखो, राइट। चलिए, और जो जो वर्ड मैं यहाँ पर हाईलाइट करा रही हूँ वही वर्ड को हाईलाइट करना, पूरा रंगना नहीं है बुक को। क्लियर है? बुक साथ में लेकर बैठा करो। अब देखिए, such paired chromosomes are called homologous chromosome. इन्होंने यही बोल दिया, ऐसे क्रोमोसोम को जिनमें पेयरिंग हुई है उन्हें हम क्या कहते हैं? Homologous chromosome, right. Electron micrographs of this stage indicate that chromosome synapsis is accompanied by the formation of complex structure called synaptonemal complex. बेटा ये साइनेप्सिस कैसे हो पाई, ये पेयरिंग कैसे हो पाई? तो ये पेयरिंग किसके वजह से हुई है? साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स की वजह से, राइट। साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स क्या है बेटा? ये प्रोटीन और आरएनए का ब्रिज है। किसका? प्रोटीन और आरएनए का ब्रिज है। ठीक है, ये किससे बना होता है? प्रोटीन प्लस आरएनए। किससे बना होता है? प्रोटीन प्लस आरएनए से बना होता है, राइट। तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। <clears throat> और ये साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स जो है ये क्या करता है? पेयरिंग कराता है किसकी? होमोलोगस क्रोमोसोम की, जिसे हम साइनेप्सिस कहते हैं, राइट। चलिए आगे बढ़े, बताइए आगे बढ़े। ओके, अब देखिए the complex formed by pair of synapsed homologous chromosome called bivalent. तो बेटा जैसे ही साइनेप्सिस होती है, पेयरिंग होती है, तो जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म होता है उससे हम क्या कहते हैं? बाइवैलेंट और टेट्राड। क्या बोलते हैं? बाइवैलेंट और टेट्राड। क्लियर है? However these are more clearly visible at the next stage. तो देखिए मैंने बेटा आपको जब जाइगोटीन स्टेज पढ़ाया था तो मैंने वहां क्या लिखवाया था कि बाइवैलेंट और टेट्राड जस्ट विजिबल, मतलब विजिबल होना स्टार्ट हुआ है। क्लियरली विजिबल किसमें लिखवाया था मैंने? पैकाइटीन स्टेज में, जो कि नेक्स्ट स्टेप है। क्या है? नेक्स्ट स्टेप है, राइट। अब देखिए द फर्स्ट टू स्टेजेस, मतलब किसकी बात कर रहे हैं ये? प्रोफेज वन की दो stage, leptotene and zygotene of prophase one are relatively short lived compare to the next stage that is pachytene. बेटा पैकाइटीन के कंपैरिजन में लेप्टोटीन एंड जाइगोटीन जो है वो शॉर्ट लिव्ड है, मतलब कम ड्यूरेशन होता है उनका। क्यों मैम ऐसा? सबसे क्रूशियल स्टेप जो है वो है पैकाइटीन। पी से पैक, पी से पैकाइटीन। कैसे याद रखना है? पी से पैक, पी से पैकाइटीन। पैकाइटीन स्टेज में क्या होता है? रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल बनता है। क्या बनता है? Recombination nodule with the help of recombinase enzyme, right. और क्या होता है इस टाइम पर? क्रॉसिंग ओवर होती है। क्रॉसिंग ओवर कहाँ होगी बेटा? जहां पर रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल बनेगा। सिंपल सी बात है, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल क्या होता है? ये होमोलोगस क्रोमोसोम की नॉन सिस्टर क्रोमैटिड्स हैं, है ना, नॉन सिस्टर ही कहलाएंगी ना दो होमोलोगस क्रोमोसोम की। तो यहां पर क्या हुआ? ये नोड्यूल बना। क्या बना? नोड्यूल बना। तो इसे हम कहते हैं रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल। जहां पर रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल बना उसी जगह पर क्या होता है? क्रॉसिंग ओवर। क्रॉसिंग ओवर का मतलब है एक्सचेंज ऑफ जेनेटिक मटेरियल। ये अपना जेनेटिक मटेरियल, अपना डीएनए, अपने बेस पेयर, अपना सीक्वेंस, अपना जीन इसको दे देगा और ये अपना इसको दे देगा, राइट। इसी को बोलते हैं क्रॉसिंग ओवर, जिसकी वजह से वेरिएबिलिटी देखने को मिलती है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, राइट। चलिए बेटा इतना समझ में आया कि नहीं? क्योंकि आपको ट्वेल्थ में पूरा पढ़ना है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो वेरिएबिलिटी है, जेनेटिक में आपको पढ़ना है कि वेरिएबिलिटी आ रही है वो क्यों आ रही है। क्लियर है क्यों आ रही है? क्योंकि meiosis जो है, meiosis वन में जो प्रोफेज वन का पैकाइटीन स्टेज है उसमें क्या होती है? क्रॉसिंग ओवर। और इसी क्रॉसिंग ओवर की वजह से क्या आ रहा है? वेरिएबिलिटी आ रही, रिकॉम्बिनेशन, नया कॉम्बिनेशन बन रहा है। क्लियर है? तो बेटा जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए तो हम आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे बढ़े और इसी स्टेज में पकाइटीन में क्या होता है, बाइवेलेंट और टेट्राड क्लियरली विजिबल। ओके, अब देखिए, during this stage the four chromatids of each bivalent chromosomes becomes distinct and clearly appear as a tetrad. तो इनका कहना है कि इस स्टेज में, मतलब पैकाइटीन स्टेज में, जो चार क्रोमैटिड्स हैं, चार क्रोमैटिड्स का मतलब क्या है, होमोलोगस क्रोमोसोम है, एक क्रोमोसोम है, दो क्रोमैटिड है, तो दो में कितनी होंगी, चार। तो इनका कहना है four chromatids of each bivalent, दो क्रोमोसोम, दो होमोलोगस क्रोमोसोम मिलकर ही तो क्या बनाते हैं, bivalent, right. Bivalent chromosomes become distinct, distinct का मतलब डिफरेंट, राइट, अलग अलग, distinct and clearly appears as a tetrad. और ये किसके जैसे दिखने लगते हैं, टेट्राड के जैसे क्लियरली विजिबल हो जाते हैं, right. This stage is characterized by the appearance of recombination nodule. मतलब इस स्टेज को आप कैसे पहचानोगे, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल को देखकर। किस स्टेज को बेटा, पैकाइटीन स्टेज को देखकर। किसकी बात कर रहे हैं हम यहाँ पर बेटा, यहाँ पर भी हम पैकाइटीन की बात कर रहे हैं, क्लियर है। और यहाँ पर भी हम पैकाइटीन की बात कर रहे हैं, राइट, क्लियर है, कंफ्यूजन तो नहीं हुआ। चलिए अब देखिए, the site at which crossing over occurs between non sister chromatids of homologous chromosomes, ठीक है। तो बेटा इसी जगह पर जहां पर रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल बनता है, ये वही साइट है जहां पर क्या होता है, क्रॉसिंग ओवर होता है, किसके बीच में, non sister chromatids of homologous chromosome, right. तो जल्दी बिना किसी देरी के स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी लीजिए। ओके, क्या आपने स्क्रीनशॉट लिया? हम आगे बढ़ जाते हैं। तो देखिए बेटा, crossing over is the exchange of genetic material. क्या मैंने यही बोला था? मैंने यही बोला था क्रॉसिंग ओवर में क्या होता है, जेनेटिक मटेरियल का एक्सचेंज होता है, डीएनए का एक्सचेंज होता है, बेस पेयर का एक्सचेंज होता है, जीन का एक्सचेंज होता है, सब कुछ बोल दिया मैंने। और उसका एक ही मतलब है क्या, जेनेटिक मटेरियल। क्या है, जेनेटिक मटेरियल, राइट। तो क्रॉसिंग ओवर में क्या होता है बेटा, एक्सचेंज होता है किसका, जेनेटिक मटेरियल का। किसका एक्सचेंज होता है, जेनेटिक मटेरियल का, बिटवीन टू होमोलोगस क्रोमोसोम्स। किसके बीच में, दो होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में, right. Crossing over is also an enzyme mediated process. बेटा क्रॉसिंग ओवर जो है वो कैसी प्रोसेस है, एंजाइम मीडिएटेड प्रोसेस है। And the enzyme involved is called recombinase. और इसमें जो एंजाइम इन्वॉल्व होता है उसे हम क्या बोलेंगे, रिकॉम्बिनेज। क्रॉसिंग ओवर की वजह से ही क्या हो रहा है, नया कॉम्बिनेशन बन रहा है जिसे हम रिकॉम्बिनेशन कहते हैं। तो क्रॉसिंग ओवर का रिजल्ट क्या होता है, जल्दी बताइए, क्रॉसिंग ओवर का रिजल्ट क्या होता है?
Result of crossing over वो क्या है? रिकॉम्बिनेशन। क्या है? रिकॉम्बिनेशन। रिकॉम्बिनेशन का मतलब क्या होता है? New combination. रिकॉम्बिनेशन का मतलब क्या है? न्यू कॉम्बिनेशन। क्या है? न्यू कॉम्बिनेशन। क्या है? New combination, right. रिकॉम्बिनेशन का मतलब क्या है? न्यू कॉम्बिनेशन। और ये न्यू कॉम्बिनेशन बनाने के लिए, क्रॉसिंग ओवर कराने के लिए कौन रहता है बताइए? क्रॉसिंग ओवर किसकी वजह से होता है यहाँ पर? रिकॉम्बिनेज एंजाइम। कौन कराता है crossing over? Recombinase enzyme. Clear है बेटा? अब देखिए, crossing over leads to recombination लिख दिया उन्होंने। क्रॉसिंग ओवर जो है वो क्या करती है? Recombination of genetic material on the two chromosomes, right. तो जल्दी से बिना किसी देरी के स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या बेटा आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है? बताइए, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है? तो हम आगे बढ़ जाते हैं। अब देखते हैं क्या बोल रहे हैं। रिकॉम्बिनेशन बिटवीन होमोलोगस क्रोमोसोम, किसके बीच में रिकॉम्बिनेशन करा रहे हैं? होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में। तो recombination between homologous chromosomes is completed by end of pachytene. ठीक है, ये रिकॉम्बिनेशन कब कंप्लीट होता है? एंड ऑफ पैकाइटीन, मतलब starting of diplotene, leaving the chromosome linked at the site of crossing over. और ये क्या करता है, वहां पर जो क्रॉसिंग ओवर की साइट है उसको क्या कर रहा है, उन्होंने बोला ना, देखिए recombination between homologous chromosome is completed by the end of pachytene. Pachytene जब अपने एंड पर रहता है, कंप्लीशन पर रहता है, तब क्या होता है, रिकॉम्बिनेशन होता है, leaving the chromosomes linked at site of crossing over. जहां पर बेटा रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल बना था, जहां पर क्रॉसिंग ओवर हुई थी, उस साइट पर होमोलोगस क्रोमोसोम क्या होते हैं, जुड़े रहते हैं, राइट। और अब नेक्स्ट स्टेप जो आने वाली है वो क्या है, डिप्लोटीन। तो ये यही बोल रहे हैं, the diplotene और, the beginning of diplotene is recognised by dissolution of synaptonemal complex. तो बेटा यहाँ पर क्या होता है, सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स का डिसोल्यूशन स्टार्ट हो जाता है, राइट? वो क्या होने लगता है, ब्रेक होने लगता है। And the tendency of recom, uh, recombined homologous chromosome और bivalent separate from each other except at the site of crossing over. और यहाँ पर स्टेज में क्या होने लगता है बेटा, जो होमोलोगस क्रोमोसोम है वो आपस में क्या होने लगते हैं, सेपरेट होने लगते हैं और सिर्फ उसी साइड से जुड़े रहते हैं जहां पर क्या हुआ था, क्रॉसिंग ओवर, राइट। और क्या बनाते हैं, एक्स शेप स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे हम काइज्मा कहते हैं। क्या बोलते हैं, काइज्मा। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए तो हम आगे बढ़ जाएं। ओके, अब एक मिनट, सॉरी सॉरी, चलिए एक मिनट, अब देखिए दीज एक्स शेप स्ट्रक्चर्स, इस एक्स शेप स्ट्रक्चर को जहां से होमोलोगस क्रोमोसोम अलग नहीं हुए उसे हम क्या बोलते हैं, काइज्मेटा। क्या बोलते हैं, chiasmata, right. In oocyte of some vertebrates, oocyte मतलब पता है ना, in oocytes of some vertebrates diplotene can be last for months और ईयर्स, राइट। तो बेटा जल्दी बताइए ये कब होता है। हमारे अंदर जो ऊसाइट जो होते हैं वो डिप्लोटीन स्टेज में क्या हो जाते हैं, अरेस्ट हो जाते हैं फॉर मंथ्स और ईयर्स, राइट। वर्टिब्रेट्स की हम बात कर रहे हैं। The final stage of meiotic prophase 1 is diakinesis. Last stage of prophase 1 is diakinesis, is marked by the terminalization, terminalization, terminalization of chiasmata. यहाँ पर क्या होता है बेटा, काइज्मेटा का टर्मिनलाइजेशन होता है, मतलब यहाँ से काइज्मा हट जाता है। दो होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं वो सेपरेट हो जाते हैं और यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, रिकॉम्बिनेंट वन, रिकॉम्बिनेशन जिसमें हुआ है वो होमोलोगस क्रोमोसोम मिलेंगे, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, राइट। तो यहाँ पर देखिए during this phase of chromosome are fully condensed. तो बेटा प्रोफेज 1 के डिप्लोटीन स्टेज पर क्या हो, अ, डायकाइनेसिस स्टेज पे जो क्रोमोसोम होता है वो फुल्ली कंडेंस्ड होता है। क्या होता है, fully condensed, right. And the meiotic spindle is assembled to prepare the homologous chromosome for separation. और यहाँ पर किसकी प्रिपरेशन होने लगी, स्पिंडल की, ठीक है, कि वो प्रिपेयर कर रहे हैं स्पिंडल्स को कि भाई अभी हमें होमोलोगस क्रोमोसोम को सेपरेट करना है। यहाँ कोई सेपरेशन नहीं होगा, सेपरेशन होगा एनाफेज 1 में, राइट। बट बनाना तो पड़ेगा स्पिंडल फाइबर को, तो स्पिंडल फाइबर का बनना स्टार्ट हो जाता है यहाँ पर।
By the end of diakinesis the nucleolus disappears. बेटा जैसे जैसे आपको प्रोफेज में देखने को मिल रहा था, लेट प्रोफेज में, माइटोसिस के लेट प्रोफेज में देखने को मिल रहा था डिसोल्यूशन ऑफ क्या है आपकी disintegration of nuclear membrane, nucleolus का डिसअपियरेंस, ठीक है, डिसअपियरेंस आपका जो है किसका हो जाएगा, ऑर्गेनेल का, सेल ऑर्गेनेल का। तो ये सारी चीज़ें भी आपको कहाँ देखने को मिलेगी, प्रोफेज वन के डायकाइनेसिस स्टेज में, राइट। तो यहाँ पर क्या होता है बेटा, न्यूक्लियोलस जो है वो डिसअपियर हो जाता है, right. And the nuclear envelope also break down, मतलब यहाँ पर न्यूक्लियर एनवेलप की भी क्या होने लगती है, डिसइंटीग्रेशन होने लगता है। Diakinesis represents transition to metaphase, ठीक है बेटा। तो यहाँ पर डायकाइनेसिस के जस्ट बाद क्या स्टार्ट होता है, मेटाफेज वन। क्या होता है, मेटाफेज वन, राइट। तो जल्दी से बिना किसी देरी के इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट लिया बताइए। ओके, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? आगे बढ़े तो यहीं पर हम खत्म करते हैं meiosis वन का प्रोफेज वन। देखा ना, प्रोफेज वन ही इतना लेंदी था, राइट। इसके बाद मेटाफेज वन, एनाफेज वन, टीलोफेज वन छोटे छोटे होने वाले हैं, डोंट वरी। तो आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और हर एक चीज़ अच्छे से समझ में आई होगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो आप हमें यूट्यूब चैनल पे तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे ऐसा मैं सोच रही हूँ, और अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात की देरी, जल्दी फटाफट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे डेली बेसिस पर आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। डेली बेसिस पर आप recorded videos as well as live session attend कर सकेंगे, राइट। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज पर। तो पेज को फॉलो करने के लिए सिंपली आपको गूगल या क्रोम पर जाना है एंड वहां टाइप करना है Magnet Brains. जैसे ही आप Magnet Brains टाइप करोगे तो आपको इस टाइप का एक पेज ओपन होगा। इस पेज में kindergarten to class twelfth class तक के कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल है, स्पेशली इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास के लिए। यहाँ पर आपको स्ट्रीम वाइज प्लेलिस्ट अवेलेबल होने वाली है, जैसे कि science stream, commerce stream and humanity stream, right. और इस प्लेलिस्ट में हमने इंक्लूड किया है ncert की पूरी theory, advance theory, NCERT solution, MCQs, MIQs, one shot revision, quick revision and daily practice question, जिससे आपका सब्जेक्ट काफ़ी स्ट्रांग और आपकी स्टडी काफ़ी स्मार्ट बनने वाली है। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज, अ, हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर, जैसे कि Facebook, Instagram, Telegram, Twitter and WhatsApp. आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलते हैं Magnet Brains के टॉप कोर्सेज की तरफ। Magnet Brains के दो चैनल हैं, Hindi medium channel and English medium channel, जिन पे आपको ये सारे के सारे कोर्सेज प्रोवाइड कराए जाते हैं, जैसे कि CBSE board, Delhi board, UP board, Bihar board, MP board, Rajasthan board, basic maths, crash course and spoken English. ये सारे के सारे टॉप कोर्सेज Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ हंड्रेड परसेंट फ्री में प्रोवाइड करता है। Thank you so much.